नमस्ते, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। कल से मैच शुरू हो रहा है पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच में rawalpindi में टेस्ट मैच खेला जाएगा। दोनों टेस्ट मैच जो है rawalpindi में ही खेले जाने हैं, लेकिन कल के मैच में जब पाकिस्तान की टीम बैटिंग करने के लिए उतरेगी तो सभी की निगाहें Babar Azam पे होने वाली है, क्योंकि बाबर कप्तान रहे या ना रहे सेंटर ऑफ सेंटर ऑफ अट्रैक्शन तो बने हुए रहते हैं। लोग उन्हीं की बल्लेबाजी देखने के लिए टिकट कटाते हैं, स्टेडियम जाते हैं, पॉपकॉर्न खाते हैं और मैच एंजॉय करते हैं। तो Babar Azam से सबको उम्मीदें तो है और रहनी भी चाहिए। अगर आप अच्छे बल्लेबाज अपनी कंट्री के बेस्ट बैट्समैन हैं तो आपसे ही लोग उम्मीद करते हैं। कल के मैच में Babar Azam 102 रन के आसपास वो करते हैं तो 4000 रन वो पूरे कर लेंगे टेस्ट क्रिकेट में। और बड़ी अजीब बात है कि लोग टेस्ट क्रिकेट में 4000 रन का जो माइलस्टोन है वो पहले पूरा करते हैं, बाद में टी ट्वेंटी क्रिकेट में पूरा करते हैं। क्यों? क्योंकि टी ट्वेंटी क्रिकेट कम खेला जाता है। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के लिए Babar Azam ने टी ट्वेंटी आई फॉर्मेट ज़्यादा खेले हैं और टेस्ट क्रिकेट उन्होंने कम खेले हैं, और खेले भी है ना। हालांकि 52 टेस्ट मैच आसान नहीं होता, उन्होंने खेले, लेकिन शुरुआती जो टाइम था बाबर के, जो शुरुआत के 23 टेस्ट मैच जो थे वहाँ पे बाबर का परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा घटिया था। एक ही सेंचुरी उनके बल्ले से आई थी, लेकिन लास्ट के 29 टेस्ट मैच में बाबर ने तकरीबन 55 या 56 के एवरेज से उन्होंने 2661 रन बनाए हैं। 2661 रन उन्होंने बनाए हैं। इससे ये पता चलता है कि बाबर कितना ज़्यादा कंसिस्टेंट रहे और इस दौरान 8 सेंचुरी और 15 हाफ सेंचुरी भी बाबर के बल्ले से निकले हैं। वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में Babar Azam जो है एकमात्र, एकमात्र पाकिस्तान के बैट्समैन हैं जो सबसे ज़्यादा रन बनाने के मामले में वो टॉप फाइव, टॉप टेन में बने हुए हैं, टॉप टेन में बने हुए हैं। और बाबर अगर तीन सौ उनतालीस रन और बनाते हैं अपकमिंग टेस्ट सीरीज में तो वो 3000 रन टेस्ट रन पूरा करने वाले डब्ल्यूटीसी की मैं बात कर रहा हूं, पहले साउथ एशियन बैट्समैन हो जाएंगे। अभी तक इंडिया से कोई भी बैट्समैन जो है ये मुकाम हासिल नहीं किया है। रोहित शर्मा भी बाबर से पीछे है, विराट कोहली भी बाबर से पीछे है। विराट कोहली का खैर डब्ल्यूटीसी में तो उतना बढ़िया प्रदर्शन नहीं रहा है, 39 का उनका एवरेज रहा है, जबकि रोहित शर्मा ने अच्छे खासे रन कूटे। आई थिंक उन्होंने 50 के एवरेज, 50 या 49 के एवरेज से रन्स बनाए हैं और अच्छे खासे रन्स बनाए हैं। तो मेरे ख्याल से बाबर के पास अच्छा खासा मौका है कि आप पहले साउथ एशियन बैट्समैन बन सकते हैं जिन्होंने डब्ल्यूटीसी जो है इसमें तीन हज़ार रन पूरा कर सकते हैं। आप कहने का ये मेरा मतलब हुआ। लेकिन इससे भी हट के जो बड़ी बात है ना, वो बड़ी बात ये है कि Babar Azam जो है उनका रन मैटर करे टीम की जीत में, क्योंकि जब भी जब भी रन बनाते हैं Babar Azam तब सोशल मीडिया पे ये बात होती है, देखो रन तो बना दिया, अपने रन कर गया, उनको ऐसा करना चाहिए था, उनको ऐसा करना चाहिए। खैर ये जो एजेंडा पैडलर होते हैं वो बाबर को नीचा दिखाने के लिए ऐसी ऐसी बातें करते ही रहते हैं। बट अगर आपका रन्स टीम के जीत में काम में आए तो और भी ज़्यादा बढ़िया होता है, और अगर अपने रन्स किए हुए हैं तो ये और अच्छी बात है। तो मेरे ख्याल से जो रन्स करे, हर बैट्समैन चाहता है कि वो जो रन बनाए वो टीम के जीत में काम आए, ना कि हार में काम आए। तो होपफुली अगर पहला Test मैच बांग्लादेश के अगेंस्ट पाकिस्तान जीतता है और बाबर के बल्ले से रन्स आते हैं तो बाबर और पाकिस्तान के फैंस के लिए और अच्छी ज़्यादा बात होगी, सब सब खुश हो जाएंगे। वैसे भी लंबे समय से सबने क्रिकेट देखा नहीं है और इस समय दुनिया में क्रिकेट वैसे भी नहीं चल रहा है। दी हंड्रेड चल रहा था वो भी ख़त्म हो गया है और अब क्या ही क्या किया जा सकता है। तो होपफुली कल से जो मैच है पाकिस्तान बांग्लादेश का अच्छे तरीके से कवर करेंगे। हमारे साथ बने रहिएगा हमारे ही चैनल पे। धन्यवाद, लव you.